ये देश सनातनी है, ये धरती सनातनी है और ये ऋषि मुनियों का देश है और ये तो ये संतों की धरती है। ये सेंटा की धरती बिल्कुल नहीं है। हालाँकि सन, सनातन धर्म कभी किसी धर्म का अपमान नहीं करता, लेकिन आज अफसोस हो रहा है कि सनातन धर्म पे कुछ और चीज़ें हावी हो रही हैं और जो कि आज की पीढ़ी बिल्कुल भूलती जा रही है और उसके बाद अपने आप को सनातनी कहते हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल Nandini's Way में, मैं हूँ नंदिनी। आज क्रिसमस डे है, ये हर हर बच्चे को पता होगा, हर हर पेरेंट्स को ये पता होगा कि आज सेंटा क्लॉज का दिन है। बच्चों को जोकर बनाना उन्हें मंजूर है, लेकिन इसी सनातनी धरती पे अपने बच्चों को सनातनी संस्कार सिखाने से उन्हें गुरेज होता है। उसका महत्व तक नहीं बताते, उसको मनाना तो दूर, उसके बारे में बच्चों को जानकारी नहीं होती, बिल्कुल अनभिज्ञ होते हैं। आज की पीढ़ी तो बिल्कुल अनभिज्ञ है इस चीज़ की, क्योंकि आज खास दिन है 25 दिसंबर, कई मायने में महत्वपूर्ण दिन है सनातन धरती सनातनियों के लिए। पर दुर्भाग्य की बात है, हमारी पीढ़ी को इस बारे में कुछ नहीं पता। पहली चीज आज तुलसी पूजन है, दूसरी चीज आज गीता जयंती भी है। गीता जयंती जब महाभारत के युद्ध में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को गीता का उपदेश देते हैं, ये वो धरती है। लेकिन आज की पीढ़ी इससे बिल्कुल अनभिज्ञ है। क्रिसमस ट्री की चकाचौंध सिर्फ एक रात के लिए, एक साल में एक बार एक रात के लिए आती है, लेकिन हम लोगों को कब, कम से कम इतना ध्यान रखना चाहिए कि इस क्रिसमस ट्री के चकाचौंध में हम तुलसी का वजूद कहीं फीका न पड़ जाए, हम इसके वजूद को फीका न पड़ने दें। ये हमारी जिम्मेदारी बनती है अपने धर्म के लिए। हम देखते हैं दूसरे लोग अपने धर्म के प्रचार प्रसार के लिए किस हद तक समर्पित रहते हैं, लेकिन सनातनी धर्म धरती सनातनियों पे हमेशा हम दूसरे धर्म, धर्म हमेशा हावी रहते हैं। किसी बच्चे को ये पता नहीं होगा कि आज तुलसी पूजन है या आज गीता जयंती है, लेकिन सबको ये पता होगा कि आज बच्चों को जोकर जरूर बनाना है क्योंकि आज सेंटा क्लॉज का आता है। ऐसा नहीं है, उनके लिए उनका धर्म सही है, क्रिश्चियंस को लिए उनका धर्म बिल्कुल सही है, लेकिन हमारे बच्चों को भी तो पता होना चाहिए कि आज का दिन इसके अलावा और किस चीज़ के लिए महत्वपूर्ण है। क्रिसमस ट्री की चकाचौंध जब साल में आती है तो सिर्फ एक रात में ही होती है, एक रात के लिए, लेकिन तुलसी युगों से है और युगांतर तक रहेगी। सिर्फ फायदा ही देती है, गुणों का भंडार है और जहां लग जाती है वहां महकाती है।
कई मायने में कई औषधियों का काम करता है, पूजा पाठ का, का काम वो करती है। हमारे सनातनी धर्म में पीढ़ियों के, इस पीढ़ी के बच्चों को कम से कम ये पता होना चाहिए कि तुलसी जन्म, जब इंसान जन्म लेता है तब से लेके इंसान के मरने तक तुलसी काम आती है। जब इंसान की अंतिम यात्रा होती है तब भी तुलसी काम आती है। ये तुलसी ये तुलसी का महत्व है सनातनी धरती में, लेकिन अफसोस आज के बच्चों को इसका महत्व बिल्कुल नहीं पता। इसलिए कम से कम अपने बच्चों को ये बताने की कोशिश तो करो। कल को आपको ये अफसोस ना हो कि हम सनातनी हुए हैं और सनातनी होने के बावजूद हमारे बच्चों को हमारे धर्म के बारे में कुछ नहीं पता। दूसरे के धर्म हमेशा हावी रहे हैं, इसका इतिहास गवाह रहा है। इसलिए हर सनातनी का ये धर्म फर्ज बनता है, ये उसके कर्तव्य बनता है, उसकी नैतिक जिम्मेदारी है कि आने वाली पीढ़ी को कम से कम अपने धर्म का मतलब समझाए। आज गीता जयंती है, गीता में पूरा संपूर्ण जीवन का सार है। अगर कोई बच्चा पढ़े, सनातन के जितने भी धर्म ग्रंथ है उसमें पूरी जिंदगी का सार है। कर्म प्रधान जिंदगी का संदेश गीता में दिया है भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को। और आज तुलसी पूजन भी है। तो मैं ये कहना चाहूंगी, किसी धर्म का अपमान सनातन कभी नहीं करता। मैं हर बार एक ही बात करूँ, सनातन धर्म में ने कभी किसी पे हावी होने की कोशिश नहीं की, कभी किसी और धर्म की बुराई नहीं की और कभी किसी और धर्म को पे जबर जाती नहीं की। लेकिन सनातन हमेशा इस बात के लिए सनातन को हमेशा ये झेलना पड़ा है कि दूसरे धर्मों ने कहीं ना कहीं हावी अपना हावी रहा है सनातन पे। लेकिन ये सनातनियों का धर्म बनता है, उनकी, उनका कर्तव्य बनता है कि तुम अपने धर्म की रक्षा करने के लिए आप कम से कम कहीं तो खड़े हो जाओ, तुम लड़ो मत। कम से कम जो बेसिक जो चीज़ें, आधारभूत मूलभूत जो चीज़ें हैं हमारे धर्म की, वो अपनी पीढ़ी को बताने की कोशिश करो कि सनातन धर्म का मतलब क्या है। किसी धर्म का अपमान या किसी धर्म पे हावी होना सनातन धर्म कभी नहीं सिखाता। लेकिन अफसोस जब जब तब होता है जब स्कूलों में क्रिसमस डे को भारतीय स्कूलों में भी बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है, वहीं तुलसी पूजन का ना उन्हें महत्व पता, ना उसको ये पता होता है कि आज तुलसी पूजन दिन भी है और आज आज गीता जयंती भी है। जो गीता जयंती, जिस गीता में संपूर्ण जीवन का सार है, एक कर्म प्रधान जीवन का सार जिस गीता में छुपा छुपा हुआ है, उसके बारे में हमारे सनातनी बच्चे कुछ नहीं जानते। इसलिए ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम इसके बारे में अपनी पीढ़ी को ज्ञान दें, उनको इससे अनभिज्ञ ना रहे। वो माने या ना माने वक्त बताएगा, कम से कम उन्हें इस बारे में पता होना बहुत जरूरी है। नमस्कार। एक बार फिर से तुलसी पूजन और गीता जयंती की सभी सनातनी उनको ढेर सारी शुभकामनाएं और बधाई।
मेरी बातों से अगर इत्तेफाक रखते हो तो मेरी वीडियो को शेयर और लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और मैं एक बार फिर से कह रही हूँ, किसी भी धर्म के प्रति नफरत फैलाना न तो सनातन धर्म का धर्म सिखाता और न मेरा ऐसा कोई इरादा है। नमस्कार।